आपने भी कभी ना कभी अपने से बड़े बुजुर्गों से या बाती सुनी होंगे कि कर्म कर फल की चिंता मत कर जिहुई अधी आप फल की चिंता करने लगती हैं तो आपके मन में ख्याली पुला बनने प्रारम हो जाती हैं और ख्याली पुलाब बने प्रारम हो जाने के कारण कहीं न कहीं आप कर्म में कटोती कर देती ही, तो उसी चीज़ को देखिए, आप लोग का हमारे हाथ में काम क्या है, तो हमारे हाथ में बस एक ही है कि कर्म करना, चाहे परिनाम जो भी हो, परिनाम में चाहे हमारा सफल किसी समय आप सफल हो रहे हैं तो किसी समय आप बिफल हो रहे हैं यदि आप बिफल होते हैं तो अपने आप को कम नहीं आकना है कि मेरे अंदर में वो छमता नहीं है इस चीज की वो चीज की तो उससे आप लोग को अपने आपको आकना नहीं है और हाँ अभी की यदि हम लोग बात करते हूँ और ये मेरी नेतिक जिम्मेदारी भी बनती है कहीं न कहीं आप लोग को जिस परकार से जो भी पढ़ाई लिखाई की चीज वो तो बाते-बाते होते रहेंगी वो तो आप अपने से भी पढ़ सकते हैं, बट अभी क्या जो सेन ना जाने की उम्र दराज के भी लोग यहां पे देख रहे होंगे इस वीडियो को, यहां तक कि वो कहीं न कहीं परिवारिक जीवन में भी जी रहे होंगे, कुछ कंडिडेट के तो समझें कि उनके सुपुत्र सुपुत्री भी हो चुके होंगे, तो अभी आप समाज का दोर देख सकते हैं समाज किस परकार से चल रहा है, आपको अपने सपने के साथ साथ कहीं न कहीं अधी अभी के समय में हम लोग बात करते हैं, तो सबसे बड़ा धन, सबसे बड़ा दोलत, सबसे बड़ा सपना आपका अपना बच्चा है, जिस तरीके से अपने बच्चे को संसक परवरिस करेंगे, वो सबसे बड़ा आप लोग का धन पुंजी बनेगा, आप अक्सर देखते होंगे अपने समाज में, बहुत सारे ऐसे लोगों से आप लोगों को देखने को मिलता होगा, हो सकेत आपके सरकल में ही होंगे, यह थोड़ी से आर्थिक इस्तिति क्या उनकी बत शुदार उनके बच्चों में नहीं देखा जाता, बच्चे इधर उधर बिगड़ जाते हैं, समाज के माहोल में बिखर करके वो बिगड़ जाते हैं, इधर उधर जो भी अभी जो नेगेटिब आप समझी सकते हैं बात को, उस चीज का लत अपने उपर लगा लेते है और आगे जीवन में क्या करना है, उसका विशे में वो सोचती ही नहीं है तो अभी आप लोग को क्या करना है, जितना हो सके समय आप लोग के पास बचता है अपनी सपनों को देने के बाद, समय आप अपनों बच्चे में लगाए उनको संसकार, उनसको बहवार समझाईए, चुकि वही आगे बढ़कर के आप लोग के जो भी धन, संपति है, पुन्जी है, उसको संभालेंगे, आप भले दिन का देनी का कितनो ही आप प्राविट काम कर रहे हो, एक टीचर ही हो, क्यों नहीं हो, आप महने का 3-4-5,000 ही क्यो उनको सिखा रहे हैं, वो सबसे बड़ी अहमियत चीज़े रखती है, सो, हेलो अबरीवन, जैसे से गुरुकुल के सभी मेंबर वासियों के तरफ से, आप सभी को जोहर भिन अन्दन विक खरती हैं, तो चलिए इस परकार बहुत ही, साफ सुतरी तरीके से, बिना किसी रुक के, फाइनली आप लोग का जो CDPO का एक्जामनेशन है, वो बहुत ही अच्छे तरीके से भली भाती आप लोग के सफल हुए, एक्जामनेशन पीटी का जो पेपर वन और पेपर टू होने के बाद, सबसे बड़ी यहां पर बात आ जाती है, एक कंडिडेट के लिए, कि आग चुकिये हैं, तो आप इस चीज को कटफ के लेकर के आप लोग को रुकावत नहीं बनाना है कि कटफ क्या जाएगा, चुकि अल्रेडी आप लोग का 7 टू 10 जेपेशी का जो मिन्स का एक्जामनेशन है, वो भी आप लोग के होने ही वाले हैं, और वदी उसमें भी आदी आ आप लोग अपने तियारी को तो रोक नहीं सकती हैं, तो तियारी आप लोग को दिन परती दिन करते ही रहना है, एक्सपेक्टिट कटफ का क्या है, आप कल एक्जाम देखके आएं हैं, इसलिए कहीं न कहीं, आपका जो एक एक्साइटमेंट आपके अंदर में वो उत्सु में देखें, प्लेटफोर्म में देखें होंगे आंसर की, फिर से नीचे दूसरा चैनल आप लोग का वाँ फ्लेट कर रहा होगा, तो आप उस चैनल पर चले गिया होंगे, ये एक्साइटमेंट आप लोग का एक दू दिन तक बना रहेगा, धिरे धिरे ये समाप्त हो जा यानि कि PT और मेंस जो भी रिटेन एक्जामनेशन होता है, PT मेंस इंटर्व्यू को बेस्ट में दिया, आप उस एक्जाम में लगे हुए हैं, तो इस बेस्ट एक्जामनेशन में कब आपको सफलता मिलेगी, नहीं मिलेगी, आपको कोई नहीं बता सकता, इनफेक्ट यहां क चाहा अस्कूल, कोलेज, एकेडमिक हो, या किसी भी कनपिटेस्ट में जब वो एक्जामनेशन देके आता है, सबसे पहले उनकी उस सुकतर हती है यही कि कटफ क्या जा सकता है, एक्सपेक्टेट क्टफ क्या जा सकता है, तो प्लेटफॉर्म का क्या है, हम लोग तो एक प् आप एक्जामनेशन देके आये होंगे, और एनलाइसिस का वीडियो आप हर जगा देख रहे होंगे प्लेटफॉर्म में, तो सभी जगा आप लोग देखते होंगे कि हमारे द्वारा पढ़ाया आ गया है, हमारे द्वारा पढ़ाया आ गया है, हमारे ही नोट से आया है, हम का पढ़ाया हुआ आता है और बनता वही है जो आप खुद से पढ़ते हैं तो इसमें किसी की भागेदारी नहीं है ते जो प्लेटफोम है या जो भी सिच्छक हैं उनका बस आप लोग का मर्ग दर्शन आपके साथ रहता है थोड़ी बहुत आप लोग के साथ सहयोगीता रह है बलकि आपको खुद से अपने आप से सिच्छक बनना है खुद का गुरू बनना है अपने आपको और जिस दिन आप खुद के स्वयम के गुरू बन गिये और खुद के सिस्सी बन गिये उस दिन आप लोग को सफलता लेने से कोई नहीं रोख सकता इतना इस चीज को आप expected cut up को तोर पर चुकि कहीं न कहीं जब तक आप expected cut up का दो चार वीडियो नहीं देखिएगा आप लोग की उत्सुकता जाएगी ही नहीं जाएगी तो उससे बेहतर है कि इस excitement को जितना जल्द हो सके समात कर लिया जाए और फिर से दुबारा अपने हम लोग त्यारी में जो में का आगे का है उस पर हम लोग लग जाए देखिए यहां पर expected cut up आप लोग की समझ में चाहे कुछ भी डिसाइड कर दिया जाए चाहे हम लोग यहां पर 100 भी बता दे या 500 भी बता दे लेकिन आप लोग का त्यारी automatic छुटेगा ही नहीं छुटेगा आप बस इस चीज में है कि expected को cut up बता दे कि इतना पार जाएगा इतना पार तो उसके according हम लोग त्यारी करेंगे देखिए यहां पर चाहे 100 भी बता जिया जाए डेड़ 100 भी बता दिया जाए आप लोग त्यारी करिएगा ही करिएगा यह जाहिड सी बात है वास्तिविक्ता है तो वैसे यदि expected cut up क कि यदि हम लोग बात करते है पेपर वन जैसा कि candidate के द्वारा देखनी को मिल रहा था पेपर वन आप लोग मान के चल सकते हैं 62 65 नंबर 60 से 65 नंबर यहां पे आप लोग का एक अंत्राल भी दिया जाएगा साथ में एक average भी नंबर यहां पे आप लोग को देखनी को 55 to 70 के approach paper 2 का आप लोग का कटफ जा सकता है चुकि यहां पे आप देख सकते हैं negative marking तो आप लोग के हैं नहीं तो सारे candidate out of out question आप लोग के यहां पे टिकोट करके आये हैं बट out of out टिकोट करने से नहीं हो जाता है आप पूछी इसको भली भाती analysis भी कर चुके होगे जब किसी पढ़े हुए आप किसी सेट को लगाते हैं यदि 50 सेट का होगा तो मुश्किल से मुश्किल वहां पे आप लोग का 10-12 ही सही होता होगा तो आप मान के चलिए paper 1 है उसमें 60 to 65 paper 2 में 65 to 70 paper 2 भले असान था reasoning का लेकिन current affairs के question इसमें difficult ही देखने को मिले थे तो इस परकार यदि हम लोग बात करते हैं यदि यहां पे minimum एक score देखा जाये तो यहां पे आप लोग का कितना हो जाता है 125 नमबर और highest कितना है 135 नमबर और इस परकार यहां के बीच में यदि हम लोग देखा जाये तो उसत आप लोग का 130 का बन रहा है तो देखे यह जो highest नमबर है यह आप जेनरल केटेगरी को ले करके चल सकते हैं कि यह आप लोग का जेनरल केटेगरी का highest 135 नमबर और जो minimum केटेगरी जो HCT EWS वाले केटेगरी हैं उनके लिए आप यह highest नमबर मान सकती 125 और जो बीच वाले BC1, BC2 और जो भी जेनरल है HCT इन परकार के examination में आप लोग का ज़्यादा difference देखने को नहीं मिलता है बस इसी परकार दो चार पराशन आगे पिछे होते हैं तो 135 नमबर आप जेनरल को लेके चलिए HCT को लेकर के 125 नमबर लेके चलिए और जो OBC1, EWS वाले हो जाते हैं तो वो आप लोग 130 के something expected कट अप लेके चलिए तो यहाँ पर कुछ पराशन आप लोग के जो नमबर है वो एक दो आगे पिछे भी हो सकते हैं मैं यह नहीं पूरा बता सकता हूं कि इतना ही जाएगा इतना ही अधी नहीं जाता तो मैं उस परकार का मैं आप लोग साथ नहीं बरता कर सकता हूं चुकि मुझे मालूम है कि बहुत सारे कंडिडेट हो जब कि वो सिरियसली लेते हैं कहीं न कहीं कटफ को लेकर के और उसके एकोडिंग अपने त्यारे में पूरे जान जोब देते हैं तो आप एक एकस्पेक्टेड अंतराल लेके चल सकते हैं कि मिनिमुम 125 और 135 के बीच में ही आप लोग का कटफ रहने वाला है और आप कटफ को लेकर के ज्यादा चिंतित भी नहीं होना है एक दू दिन में आप लोग का आंसर की जारी होई जाएगा चुकि आप लोग का जो भ आपका 110 नंबर ही बन पार रहा है और आप क्वालिफाइ कर जाएंगे तो उस केस में भी आप क्या किजिएगा फिर बताइए तो उससे अच्छा है कि आप लोग मेंस की त्यारी में लग जाएगे क्टफ क्या जाएगा नहीं जाएगा वो कुछ नहीं और हाँ कही न कहीं अधि आप एक्जामनेशन देने गये थे तो इतना तो तय है या तो आप जेपीसी के लिए डेडिकेटेड है या तो सीजियल क लिए डेडिकेटेड है यदि आप जेपीसी को आगे लेकर के नहीं जाना चाहते चुकि मेंस आप लोग का अच्छी त्यारी नहीं हो पाता होगा तो आप जेपीसी में क्या करना है चुकि सीजियल आप लोग का रिसेंट में एक्जाम देखने को मिलेगा और सीजियल में पेपर टू जारखन जीकिये साइंस हो गया रिजनिंग हो गया हिस्ट्री जोग्रोफी पॉलिटी तो इन इन सेक्षन से जो प्रश्ण पुछे किये हैं बस उस प्रश्ण का पेटर्न देखना है और पेटर्न भी होबा हूँ मेच किया गया है आप देख सकते हैं जैसे योजना से भी प्रश्ण पुछा गया है पंचैती राज से भी प्रश्ण पुछ लिया गया है क्रीसी से भी पुछ लिया गया है भासा से भी प्रश्ण पुछा गया है पुष्टक से भी प्रश्ण पुछ गया है और यहां राजधानी मुद्रा से भी प्रश्ण पुछ तरीके से जो कि एक बड़े आयोक के तरफ से इस exam को conduct करवाये गया है और ये pattern जो follow कर लिया smart तरीका है कि pattern follow करना और जो इस CDP के pattern को follow कर लिया और सिजल के exam में बैठ गया तो निश्चिन्त है कि सिजल वो जरूर crack कर जाएगा तो main है कि सिर्फ कुछ कुछ भी से रह जाएंगे जिसमें कि हम लोग math का section ये सब हो गया computer ये सब तो वो सब छोड़िए उसके अलावा जो है reasoning science जारकन जी के समान ग्यान का जो political geography history इन सभी चीजों को वहाँ पर analysis करना है question paper को देख करके और आगे की रनिती को त्यारी करना है वीडियो भी काफी लंबा हो रहा है इसके बीच में जो भी बाते हमारे तरफ से कही गई पता नहीं वो आप उस चीज को feel कर पाते होंगे या फिर नहीं कर पाते होंगे लेकिन हाँ इसके बीच में यदि किसी तरह का कोई भी यदि बात हो चुकी होगी भूल चुक से गलती से तो मैं आप सभी से माफिच चाहता हूँ यदि किसी तरह का आप लोग को कोई प्रस्नली ठेज पहुचा होगा बाकी चलिए expected cut-up तो आप देखी चुके होगे कि 125 से 135 मान के चलिए और category हैं तो आप इसी के इर्द गिर्द में आगे पीछे आप लोग ले करके आगे की त्यारी मेंस की त्यारी लग जाईए चुकि मेंस का भी आप लोग का exam date है जोकि वो schedule किया गिया है